Hello and welcome to Whatisnew में। आज की ये वीडियो बच्चों से ज्यादा उनके parents ध्यान से देखें। अगर parents के दिमाग में ये चल रहा है कि अपने बच्चे को बारहवीं के बाद क्या करवाएं, वो सभी parents पहले अपनी सोच को बदलवाएं। एक बात हमेशा ध्यान में रखिए, आपने कुछ नहीं करवाना, जो करेगा आपका बच्चा करेगा। चाहे आप अपने बच्चे को खिलौने ना दिलवाओ, स्कूटी ना दिलवाओ, साइकिल मत दिलवाओ, प्ले स्टेशन मत दिलवाओ, फोन मत दिलवाओ, चाहे उनकी कोई बात ना मानो, बट जहां बात उसके करियर की आ जाए सिर्फ उसी की मानो। जब बच्चे शैतानी करते हैं तब तो उन्हें डांट के कहते हो कि इतना बड़ा हो गया तुझे अक्ल नहीं है, और जब कोई बच्चा अपनी अक्ल का इस्तेमाल करके कोई डिसीजन ले ले तब उसे कह देते हो कि तू अभी बच्चा है, तुझे अभी अक्ल नहीं है, ये कह के टाल देते हो। अगर अपने बच्चे के करियर को सही डायरेक्शन देनी है तो सबसे बढ़िया ये रहेगा कि 12th के बाद अपने बच्चे से पूछो कि बेटा क्या करेगा, और जो वो बोले उसकी हाँ में हाँ भर दो। कभी अपने बच्चे पे ट्रस्ट करके देखो, उसे एहसास दिलाओ कि आगे के लाइफ के सारे डिसीजन तूने खुद ही लेने हैं। यही सबसे बेस्ट टाइम है जब वो सीखेगा अपने फैसले खुद कैसे लेने हैं। जब वो अपने करियर का खुद डिसीजन लेगा तो दो बातें होंगी, या तो वो सही होगा या तो वो गलत होगा, और ये सही गलत की कहानी एक साल में दिख जाएगी। अब parents कहेंगे कि लाइफ का इतना बड़ा डिसीजन और वो गलत ले ले तो चलो मान लिया फैसला गलत हो भी गया, एक साल में रिजल्ट आ जाएगा, बच्चे को समझ आ जाएगी, उसकी जिंदगी की सबसे बड़ी सीख होगी है जो लाइफ टाइम उसके काम में आएगी। Parents के हिसाब से एक साल तो वेस्ट हुआ ना। एक्चुअली में आप उसको वेस्ट ईयर मत कहिए, उसको एक्सपीरियंस गेनिंग ईयर बोलिए। चलो parents की बात को बड़ा कर भी दूं कि एक साल वेस्ट हो गया तो क्या फर्क पड़ जाएगा। बच्चे की शादी आप 26 में करवाते वहीं 27 में हो जाएगी। बच्चे को शादी के लिए ही तो प्रिपेयर करते हैं parents. जमाना बिल्कुल बदल गया है, डंडे के जोर पे पढ़ाई ना करवाइए अपने बच्चों से। सीरियसली अगर बच्चे का पढ़ने का मन है तो उसको बोलिए कि नंबर लाए और पढ़ाई करे। जितने भी एंट्रेंस टेस्ट देने हैं दे, जितनी भी ट्यूशन लगवानी है लगवाएं, जितने भी किताबें खरीदनी है खरीदे, पढ़े, लेकिन कॉलेज के एडमिशंस के लिए डोनेशन ना दें। एंट्रेंस एग्जाम्स में बढ़िया करे, मार्क्स लाए और एडमिशन ले ले। चाहे किसी भी कॉलेज में नंबर आए वहीं एडमिशन ले ले। खुद से जब वो एडमिशन लेगा तब उसे वो मेहनत का फल बहुत मीठा लगेगा और उस फल की वो कदर भी करेगा। आप पैसे भर के उसको कोई कॉलेज की सीट दिलवा दो और वो उसकी कदर करे ना करे, जब खुद नंबर लाके वो कॉलेज की सीट पाएगा तब उस बच्चे का माइंडसेट भी क्लियर होगा कि मैंने ऐसे ही मेहनत से पढ़ना है और आगे नौकरी भी लेनी है। अगर आज आप एडमिशन दिलवा दोगे तो कल को बच्चा नौकरी की भी उम्मीद लगाना शुरू कर देगा। और भूल के भी अपने बच्चों को ये उम्मीद मत देना कि मैं तेरा एडमिशन भी दिलवा दूंगा, तेरी नौकरी भी लगवा दूंगा, अगर कुछ हो ना पाया तो ये जो मेरा बिजनेस चल रहा है ये तेरा ही है, तूने ही संभालना है। Ask them to make their own life. सब अपने बच्चे के डिसीजन पे छोड़ दो और रिस्पेक्ट करो उनके decisions की। आप हमेशा से उनका सहारा ना बनिए, उनके पीछे रहिए। जैसे आप अपने बच्चे को साइकिल चलाना सिखाते हैं ऐसे ही आप उनको जिंदगी में आगे बढ़ना सिखाइए। और बिना गिरे तो साइकिल भी नहीं सीखी जाती। बारहवीं के बाद बीटेक, फिर पक्की नौकरी, ये स्कीम पुरानी हो गई है। जॉब आजकल बची ही कहाँ है। बढ़िया जॉब के लिए आपको खाली डिग्री ही नहीं चाहिए, दुनिया भर की स्किल्स मांगते हैं कंपनी वाले। एक्टिवनेस देखते हैं बच्चे की, कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत मैटर करते हैं। आप अपने आसपास ही देख लो, जिन्होंने स्टडी किसी और स्ट्रीम में कर रखी होती है बट जॉब जो है किसी और स्ट्रीम में कर रहे होते हैं। एंड I am sure आप ऐसे बहुत से एग्जांपल्स देख लोगे। एंड अभी तो जॉब्स में बहुत बड़ी गिरावट आएगी जब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस अपनी पीक पे होगा। खाली मेन स्ट्रीम पढ़ाई से बच्चे का कुछ नहीं होगा, स्किल डेवलपमेंट बहुत जरूरी हो जाएगी। मैं बच्चों से ये नहीं कहता कि आप पढ़ाई ना करो, मैं ये कहता हूं कि पढ़ाई आप वो करो जिसमें आप बेस्ट बन सको, जिसमें आपका इंटरेस्ट हो। फ्यूचर को प्रिडिक्ट करके आप अपना करियर चूज ना करिए। प्रेजेंट में जो आपको सबसे बढ़िया कोर्स लग रहा है वो करिए, बिकॉज फ्यूचर तो किसी ने नहीं देखा। क्या 1990 में किसी ने ये सोचा होगा कि 10 साल बाद सड़कों पे इतनी सारी गाड़ियां नजर आएंगी? क्या 2001 में किसी ने ये सोचा होगा कि 10 साल बाद हर किसी के हाथ में फोन नजर आएंगे? क्या 2010 में किसी ने सोचा होगा कि 10 साल बाद ऐसी बीमारियां आएंगी कि पूरे वर्ल्ड में लॉकडाउन लग जाएगा? अब 2021 में 10 साल बाद क्या हो, इसकी कोई इमेजिनेशन कर ही नहीं सकता। क्या पता 2031 में सिर्फ मशीनों से ही काम हो, मैन पावर की कहीं जरूरत हो भी या नहीं, काम हो भी या नहीं, या जिंदा हो भी या नहीं, कुछ भी हो सकता है। सुनने में लगता है कि 10 साल बहुत ही ज्यादा होते हैं, बट बीतते हुए पता भी नहीं चलता। फ्यूचर किसी का भी सिक्योर नहीं है, इसलिए बच्चों को अपनी पुरानी घिसी पिटी सलाह देने से बढ़िया है जो उनको दिल और दिमाग को भाए वो करने दीजिए। आजकल की जनरेशन बहुत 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 ज्यादा एडवांस्ड है और आपकी समझदारी इसी में ही होगी कि अपने बच्चों को ना समझ ना समझिए। अगर आप अपने बच्चे के डिसीजन की कदर करोगे तो मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि वो जी जान लगा देंगे इस डिसीजन को सही करने के लिए, क्योंकि बच्चे कभी अपने माँ बाप को ये कहने का मौका नहीं देंगे कि हाँ बेटा देख लिया अपने डिसीजन का अंजाम। आई होप कि बच्चों को तो ये वीडियो जरूर पसंद आई होगी, तो प्लीज इसे लाइक और शेयर जरूर करिए अपने parents के साथ। और अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज इसे SUBSCRIBE कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा। आज के लिए इतना ज्ञान काफी है, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए छोटों को प्यार और बड़ों को नमस्कार। Okay bye.